हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे sabudana खिचड़ी, व्रत में बनाते हैं जो व्रत वाली। तो मैंने साबूदाना लिया था एक कटोरी और उसे मैंने आधा घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखा है और आधा घंटे में ही हमारा जो साबूदाना एकदम अच्छे से देख सकते हैं सॉफ्ट हो गया है। सिर्फ आधा घंटा ही भिगो कर रखा था। अब उसे हम जब हम इसे बनाएंगे तो इसमें जो एक्स्ट्रा थोड़ा सा पानी है छलनी में छान लेंगे अच्छे से, तो हमारा परफेक्ट हो जाएगा खिचड़ी बनाने के लिए। आधा घंटे तक ही भिगो कर रखा था सिर्फ। और मैंने लिया है यहाँ पे एक आलू लिया था थोड़ा बड़ा साइज़ का, और इसमें छोटे मतलब पतले पतले साइज़ में कट कर लिया है आलू को। और यहाँ पे एक कटोरी मैंने छोटी वाली लिया है मूंगफली के दाने, और टमाटर एक, और एक लिया था हरी मिर्च जिसको बारीक कट कर लिया है। अब रखते हैं हम गैस पर कढ़ाई और इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी, क्योंकि सबसे पहले हम हमने जो मूंगफली ली है उनको भूनेंगे। तो एक चम्मच ऐड करने के बाद में हम अपनी सारी मूंगफली को अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं, जब तक कि इनकी जो अच्छी सी खुशबू और अच्छे से कच्चापन ख़त्म नहीं हो जाता है तब तक हमें मूंगफली को रोस्ट करना है। यहाँ पे मैंने एक मिनट के लिए मूंगफली को पकाया था और यहाँ पे हमारी मूंगफली भून के हो गई हैं अच्छे से तैयार। और इसे हम निकाल लेंगे क्योंकि सेम कढ़ाई में ही हमें बनाना है इसी में। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच और घी लिया है, थोड़ा कम लग रहा था। और इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच छोटी जीरा, और जीरे को थोड़ा सा चटकने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने टमाटर और हरी मिर्च को कट करके रखा था। और इसे हम थोड़ा सा टमाटर को पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है क्योंकि हम इसे अभी ढक के आलू के साथ पकाएंगे, तो थोड़ा सा ही पकाना है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने आलू को कट करके रखा था। और इसमें हम व्रत के लिए बना रहे हैं तो हल्दी पाउडर वगैरह कुछ भी नहीं डलेगा, सिर्फ जो है वही डलता है इसमें। व्रत वाले में हल्दी वगैरह नहीं खाते हैं। और मैंने यहाँ पे काली मिर्च को थोड़ा सा क्रश करके ले लिया है और काली मिर्च हमने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर दिया। थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ व्रत वाला जो नमक होता है उसको, सेंधा नमक, जिससे कि हमारे आलू जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे आलू में नमक ऐड करने से। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं कि जल्दी से हमारे आलू सॉफ्ट हो जाएंगे। तो मैंने इसे एक मिनट के लिए ढका था और हम यहाँ पे देख सकते हैं आलू हमारे थोड़े से अभी पके हैं, थोड़ा सा अभी मतलब कसर है इनमें। तो इसे मैं एक मिनट के लिए और बिना ढके पकाऊंगी तो उसके बाद हमारे आलू एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे। उसके मैं एक मिनट तक इन्हें और पका लेती हूँ। उसके बाद हम इसमें साबूदाना ऐड करेंगे।
आप चाहो तो इसमें बॉयल आलू भी ऐड कर सकते हो, कच्चे ना डाल करके। बॉयल आलू का ये रहेगा कि साबूदाने के साथ ही आपको डालना रहेगा। और उसके बाद मैंने इसमें साबूदाना ऐड कर दिया है अच्छे से आलू सॉफ्ट होने के बाद में। और इसमें हम साबूदाना जितना है उसके हिसाब से ऐड कर देंगे नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी ऐड किया था आलू के हिसाब से, अब हम साबूदाना के टेस्ट के हिसाब से कर दिया है। अब हमें अच्छे से करना है मिक्स। आप देख सकते हो कितना खिला खिला एकदम से अच्छे से परफेक्ट हमारा साबूदाना भीग कर तैयार हो गया था। मैंने उसे छलनी में निकाल के रख दिया था, ये देख सकते हैं अच्छे से एकदम पक गया था हमारा साबूदाना। उसके बाद हम इसमें जो हमने रोस्ट करके मूंगफली रखी थी, और यहाँ पे उन्हीं मूंगफली में से भुनी हुई जो मूंगफली थी, थोड़ा सा मैंने आधी मूंगफली इसमें से थोड़ा सा जिसमें हम अदरक कूटते हैं उसमें थोड़ा सा क्रश कर लिया था, जिससे कि मूंग इसमें और अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसे हमें अच्छे से करना है मिक्स, क्योंकि ये साबूदाना को पकने में टाइम नहीं लगता है। अब इसे मैं थोड़ी देर के लिए ढक दूंगी, एक मिनट के लिए। बीच में आप चला भी दें क्योंकि साबूदाना बहुत जल्दी कढ़ाई में चिपक जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने एक मिनट के लिए ढका था और हमारा sabudana खिचड़ी बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी एक भी ना तो कढ़ाई से लगा है और ना ही एक एक खिला खिला अलग अलग साबूदाना बना है। अब इसमें हम लास्ट में ऐड कर देंगे कटा हुआ हरा धनिया। हरे धनिया का टेस्ट फ्लेवर दोनों ही बहुत अच्छे आते हैं। तो यहाँ पे हमारा sabudana खिचड़ी बनके तैयार हो गया है। अब इसको हम, आप इसको दही के साथ खाएं, दही के साथ इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और मतलब चटपटा सा बनके तैयार हो गया है। आप इसमें चाहो तो इस टाइम पर भी काली मिर्च का पाउडर ऐड कर सकते हो। अब इसमें हम ऐड कर देंगे आधा नींबू का रस, जिससे कि हमारे खिचड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है नींबू का ऐड करने से। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए गैस ऑफ करने के बाद ढक देंगे। उसके बाद हम सर्व करेंगे। ढककर रखने से और अच्छा एकदम खिला खिला हो जाएगा। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा बनके हो गया। मैं इसे थोड़ी देर के लिए रख दूंगी। तो यहाँ पे मैंने आप देखिए दही के साथ में सर्व कर लिया है। तो कैसी लगी आपको ये मेरी sabudana खिचड़ी बनाने की रेसिपी? अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें।